Unacademy. Let's crack it.
नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम nidhi है। दोस्तों, पॉलिटी PYQs कर रहे हैं हम पिछले दस सालों के और ये चौथा पार्ट है इन PYQs का। अगर आपने अभी तक ये सीरीज़ नहीं देखी है तो प्लीज़ Playlist जाकर चेक कीजिए, वहाँ पर आपको सारे पार्ट्स इसके मिल जाएंगे। इन क्वेश्चन को सॉल्व ज़रूर कीजिएगा। क्वेश्चन पढ़ने के बाद दस सेकंड के लिए वीडियो को पॉज कीजिए, फिर उसके बाद उसका एक्सप्लेनेशन देखिए, आंसर देखिए कि आपने सही दिया है या नहीं दिया। ठीक है, शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। बट बिफोर मूविंग फॉरवर्ड ये मेरा छोटा सा इंट्रोडक्शन है दोस्तों। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है जहाँ पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरी सभी क्लास की अपडेट शेड्यूल्स पीडीएफ्स के लिए। unacademy पर एक्सक्लूसिव कंटेंट को अनलॉक करने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं मेरा code N D live ten. Description box में और कमेंट सेक्शन में आपको एक लिंक दिया है, उस लिंक को आपको क्लिक करना है। एडुकेटर कोड आपसे पूछा जाएगा, don't forget to use my code N D live ten. साथ ही मेरे कोड से आपको थर्टी फाइव परसेंट तक का डिस्काउंट भी मिलता है आपके ऑफलाइन सब्सक्रिप्शंस पर। चलिए, तो करोल बाग सेंटर में हमारे एक तीन कोर्सेज फिलहाल हैं जो चल रहे हैं। दो हज़ार पच्चीस छब्बीस के लिए कोर्सेज हैं, बैचेस सत्ताईस जनवरी से शुरू होंगे। कोड आपको यूज़ करना है N D live ten for the subscription to avail flat thirty five percent discount. कोई भी जानकारी के लिए आप सेंटर विजिट कर सकते हैं, इस नंबर पर हैं। सिमिलरली मुखर्जी नगर जो हमारा सेंटर है उसके लिए भी, उसमें भी ये तीन कोर्सेज स्टार्ट होने वाले हैं तीस जनवरी से। दो हज़ार पच्चीस छब्बीस के एस्पिरेंट्स के लिए एन डी लाइव टेन आपको कोड यूज़ करना है और आप अवेल कर सकते हैं थर्टी फाइव परसेंट डिस्काउंट। यहाँ पर इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं या मुखर्जी नगर सेंटर भी विजिट कर सकते हैं अपनी किसी भी डाउट के लिए, क्वेरी के लिए या और कुछ और जानने के लिए भी, कोई और कोर्सेज के बारे में इंफॉर्मेशन के लिए। इसी तरह से यूपी प्रयागराज में भी हमने शुरू कर दिया अपना ऑफलाइन सेंटर, जहां पर ना केवल आपको UPSC फाउंडेशन का जो प्रोग्राम है वो मिल रहा है, बल्कि प्लस सब्सक्रिप्शन भी साथ में मिल रहा है और प्रीलिम्स दो हज़ार चौबीस के लिए भी क्रैश कोर्स हम लेकर आए हैं आपका। साथ ही यूपीएस यूपी पीसीएस के लिए भी फाउंडेशन सक्सेस प्रोग्राम हम लेकर आए हैं आप लोगों के लिए। क्योंकि सेंटर के पहले बैचेस होंगे तो आपको यहाँ पर फ्लैट फोर्टी परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, लेकिन कोड आपको यूज़ करना है टेन। ऑफर बैचेस ऑलरेडी शुरू हो चुके हैं दोस्तों, इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं या प्रयागराज में सिविल लाइंस में सेंटर है, वहाँ जाकर आप विजिट कर सकते हैं। अगर आप दिल्ली के आसपास रहते हैं तो करोल बाग सेंटर में हम शुरू कर रहे हैं दो हज़ार चौबीस के प्रीलिम्स के लिए क्रैश कोर्स, जहाँ पर सी सैट और प्रीलिम्स के लिए जीएस आपको कराया जाएगा। एंड ऑफ द मंथ ये शुरू हो जाएंगे कोर्सेज, अभी जाकर एनरोल कर कर लीजिए, लिमिटेड सीट्स हैं यहाँ पर। एन डी लाइव टेन आपको कोड यूज़ करना है to avail the best discounts and benefit. चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेट ऑफ क्वेश्चंस की। So what was the exact constitutional status of India on twenty sixth January nineteen fifty? Now ये क्वेश्चन जो फ्रेम किया गया है, कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस आपसे पूछा गया है भारत का जनवरी छब्बीस छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को जब हमने अपने संविधान को इम्प्लीमेंट किया था, लागू किया गया था। तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि ये प्रियम्बल से आया हुआ क्वेश्चन है सीधा सीधा, बट हमें कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। चलिए, a democratic republic, a sovereign democratic republic, a sovereign secular democratic republic, a sovereign socialist secular democratic republic. क्या स्टेटस था बताइए। टेन सेकेंड्स का पॉज लीजिए एंड then तो आंसर इसका बी होगा। जब ओरिजिनली जब हमारा प्रियम्बल अडॉप्ट किया गया था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा ऑन 26 नवंबर 1949, और जो लागू हुआ था संविधान हमारा 26 जनवरी 1950 को, उसमें डिक्लेयर किया गया था भारत को as sovereign democratic republic. Socialist, secular, ये ती दोनों शब्द अलोंग विद इंटीग्रिटी, ये तीनों शब्दों को बाद में जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन से। तो जब हम आ, किस तरह का होगा देश उसकी बात करते हैं तो it it was originally sovereign democratic and republic, ठीक है। तो जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है वो यही पूछा गया है, तो आंसर वुड बी बी, ठीक है। चलिए, कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट मीन्स, संवैधानिक सरकार का क्या मतलब है? A representative government of a nation with a federal structure, a government whose head enjoys nominal powers, a government whose head enjoys nominal powers, अच्छा it is the same, repeat हो गया है ये यहाँ पर। A government limited by the terms of the constitution enjoys not nominal, यहाँ पर हम लिखेंगे एब्सोल्यूट पावर्स, ठीक है। तो this is, these are the four options. Pause कीजिए, रीड कीजिए and then answer. Answer for this is D. So constitutional government जो है वो बेसिकली उसका उद्देश्य क्या है? उसका उद्देश्य है लिमिट और रेगुलेट करना the exercise of political power by the government. जो भी राजनीतिक पावर है सरकार की उसको लिमिट करना और एक्सरसाइज उसकी जो जिसका इस्तेमाल किया जा रहा है उसको लिमिट और रेगुलेट करना। तो constitutional government by definition only is limited government, सीमित अधिकार है सबके पास, सीमित सरकार। It means government conducted according to the rules and principles, rules and principles के साथ ही कंडक्ट करती है अपनी जो भी जिम्मेदारियां हैं उसको, and which are binding on all the political actors, चाहे वो लीडर्स हों चाहे वो हेड हों कोई भी हो, all the political actors here. Therefore constitutional government helps to constrain the unfettered exercise of power by separating और डिवाइडिंग, ठीक है। नाउ जो कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट है वो एक फ्रेमवर्क प्रोवाइड करती है जहां पर सरकार दोनों ही रिस्पॉन्सिबल और रिप्रेजेंटेटिव होती है, जिसमें वो मैनेज करती है कॉन्फ्लिक्ट्स को, प्रोटेक्ट करती है लोगों की राइट्स को, प्रमोट करती है जनता का पार्टिसिपेशन और मेंटेन करती है देश के जो नागरिक हैं उनकी सिक्योरिटी को भी।
चलिए next question, consider the following statements in respect of Bharat Ratna and Padma award. Now, Bharat Ratna and Padma Awards are titles under the Article 18 Clause 1 of the Constitution of India. Padma Awards, which are in instituted in the year 1954, were suspended only once. The number of Bharat Ratna Award is restricted to a maximum of 5 in particular year. Not correct बताना है, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है। 1 and 2, 2 and 3, 1 and 3, 1 2 3। तो आ, मतलब ये क्वेश्चन थोड़ा ट्रिकी है, पर अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप इसको कर लोगे। Answer is all the statements are wrong here. पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि जो नेशनल अवार्ड्स है, भारत रत्न या पद्म अवार्ड्स, वो टाइटल्स हैं। नहीं, आर्टिकल 18 जो है फंडामेंटल राइट्स का, अबॉलिशन ऑफ टाइटल्स की बात करता है, it abolishes all the titles. तो national award such as Bharat Ratna, Padma Vibhushan, Padma Bhushan या पद्मश्री, ये टाइटल्स नहीं है within the meaning of article 18 clause 1 of the constitution, thus are not used uh, as prefix or suffix to the name of the recipient in any manner. ठीक है, these are awards, ये रिकग्निशन है उन जिन लोगों को ये अवार्ड्स मिलते हैं उनके काम की, उनकी सर्विसेज की। ठीक है, यहाँ पर आर्टिकल 18 क्लॉज 1 कहता है it prohibits the state to confer titles on anybody whether a citizen और नॉन सिटीजन। किसी पर भी टाइटल्स कन्फर नहीं किए जाएंगे, किसी को भी टाइटल्स नहीं दिए जाएंगे। मिलिट्री और अकेडमिक डिस्टिंक्शंस जो हैं उनको एग्जेम्प्ट किया है इस प्रोहिबिशन से, इसीलिए university can grant a title और honour on a man of merit. PhD होती है, डॉक्टरेट होती है, एटसेट्रा। ठीक है, या फिर जो मिलिट्री के जो रैंक्स होते हैं, अलग अलग डिस्टिंक्शन जो होते हैं। ऑलराइट, नाउ यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो अवार्ड्स हैं ये भी टाइटल्स नहीं होते हैं। ठीक है, आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि किस जजमेंट में ये कहा गया था कि awards do not constitute title. ठीक है, कमेंट सेक्शन में बताइएगा जरूर। सेकेंड स्टेटमेंट भी गलत है। यस, पद्म अवार्ड जो थे वो इंस्टीट्यूट किए गए थे 1954 में and they were to be awarded to the Indian citizens in recognition of the distinguished contribution. जब एक्स्ट्राऑर्डिनरी कंट्रीब्यूशन का होता है अलग अलग स्फीयर ऑफ एक्टिविटीज में, सरकार ने इनको दो बार सस्पेंड किया है। ठीक है, सबसे पहले सस्पेंड किए गए थे फॉर टू ईयर्स इन 1977, उसके बाद सस्पेंड किए गए थे ड्यूरिंग मिड 1992 जब दो पी I else file की गई थी in high courts of India. ठीक है, they are basically given in three categories, the Padma Awards, Padma Vibhushan, Exceptional Distinguished Service, Padma Bhushan, Distinguished Service of Higher Order, Padma Shri, Distinguished Service. ठीक है, तीसरा स्टेटमेंट भी गलत है। मैक्सिमम तीन लोगों को अवार्ड किया जा सकता है एक बार में भारत रत्न, पांच को नहीं। The total number of Padma Awards to be conferred each year is limited to 120. Total Padma Award 120 है और भारत रत्न तीन को दिया जा सकता है मैक्सिमम। ठीक है।
चलिए, with reference to India consider the following statements. Judicial custody means an accused is in the custody of the concerned magistrate and such accused is locked up in the police station, not in jail. Please question को ध्यान से पढ़िए। During judicial custody, the police officer in charge of the case is not allowed to interrogate the suspect without the approval of the court. कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है ये बताना है। One, two, both, neither. Pause कीजिए वीडियो को, क्वेश्चन को फिर से पढ़िए, ध्यान से पढ़िए and then only answer. Answer is B. पहला स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है। एक नज़र में स्टेटमेंट सही लग सकता है लेकिन गलत है अगर पूरा क्वेश्चन आप पढ़ेंगे। Part of it is correct. तो पुलिस कस्टडी का मतलब होता है भारत में कि पुलिस के पास फिजिकल कस्टडी है अक्यूज की। वहीं जुडिशियल कस्टडी का मतलब होता है कि अक्यूज कस्टडी में है कंसर्न मजिस्ट्रेट के। पुलिस कस्टडी में अक्यूज को लॉक लॉकअप में लॉज किया जाता है, पुलिस स्टेशन लॉकअप में, पुलिस स्टेशन के लॉकअप में होता है पुलिस कस्टडी में अक्यूज, और जुडिशियल कस्टडी में is locked up in the jail, not the police station. ठीक है, स्टेटमेंट टू बिल्कुल सही है। जुडिशियल कस्टडी के दौरान पुलिस ऑफिसर जो इंचार्ज होता है केस का, उसको इंटेरोगेशन के लिए अलाउ नहीं किया जाता है सस्पेक्ट के। हाउएवर कोर्ट चाहे तो इंटेरोगेशन अलाउ की जा सकती है if the court opines the interrogation being necessary under the facts produced before the court. ठीक है, हाउएवर पुलिस कस्टडी के दौरान जो पुलिस ऑफिसर इंचार्ज होता है केस का, वो इंटेरोगेट कर सकता है सस्पेक्ट को। ठीक है, जुडिशियल कस्टडी में नहीं कर सकता, कोर्ट की परमिशन से ही कर सकता है, कोर्ट अलाउ करेगा तो ही कर। पुलिस कस्टडी में इंटेरोगेशन होता है suspect. Alright, I hope आपको ये क्लियर हो गया हो दोस्तों। नाउ अगर आप UPSC क्रैक करना चाहते हैं, आईएएस ऑफिसर बनना चाहते हैं अपने पहले अटेम्प्ट में, तो इट इज़ योर चांस. आज शाम तीन से पाँच बजे एक वर्कशॉप होने वाली है दिल्ली करोलबाग सेंटर पर हमारे। चौदह जनवरी है आज। जाइए इस वर्कशॉप के लिए अभी से एनरोल कर लीजिए। ये फ्री वर्कशॉप है जहां इंडिया के टॉप एजुकेटर्स आपके सभी UPSC सीएससी से रिलेटेड क्वेश्चंस के आंसर करेंगे, आपकी जो भी क्वेरीज उनको रिजॉल्व करेंगे। Do not delay it. अभी भी आपके पास समय है, आप विजिट कर सकते हैं सेंटर और वर्कशॉप अटेंड कर सकते हैं। Please attend the workshop. मेरा कोड है एन डी लाइव टेन दोस्तों। इसके अलावा बहुत सारे फीचर्स आपको हमारे ऑफलाइन सेंटर्स पर मिल जाते हैं, आप विजिट करेंगे तो आपको रियलाइज़ भी होगा। फ्री डेमो क्लासेस यहाँ मिलती हैं मेरे कोड के साथ। उसके अलावा offline current affair classes, one on one mentorship, educated doubt solving session, free magazine, library और वाईफाई फैसिलिटी भी आपको यहाँ पर मिल जाती है। So that will be all from my side. I hope you like the session. Do not forget to like, share and subscribe to the channel, and also hit the bell icon so that you get notifications about the latest. Thank you so much. God bless. Take care.